हम दिखते हैं अभी जो accumulator है इस question एक आप से है वो यह है कि अगर हमारे पास accumulator रिजिस्टर ना हो तब क्या होगा नहीं अभी हम यह कहा रहे हैं कि हमारे पास इसना का एक सिर्केंट बना हुआ था और उसके अंदर हमारे पास दो अपरेंट के ठीक है एक अपरेंट आप बना हुआ था structure और इसमें आप एक पास इसे करके कुछ इस तरह से एक आप से पूछा गया था कि इसमें यह हो रहा है कि ALU के इंदर एक आपनेट आपका पड़ा हुआ है इसके पास लोकल यह इसके पास लोकल एक रिजिस्टर है यह से हम कहते हैं accumulator रिजिस्टर एक डब इसमें आपका रैम में होता है क्यानी यह रैम है हमारे पास सीक्वेंट आप अड्रेस लोकेशन दें लोकेशन 0 1 2 3 तो एक आपरेंट स्पोर्ज आपके पास एक इस्ट्रक्शन है एड एड दे रहा हूं तो यह एक प्रीरेक होगा कि जो एड ए बी के अंदर जो ए है यह ह इसलिए हम इसे क्योंकि एक यह उपरेंट है जिसका अड्रेस लोकेट करना पाढ़ रहा है किसी सिंगल अड्रेस मशीन भी कहते है यह हमारे पस एड फर्स करें हमारे पस अगर एक्यमिलेटर रिस्टर हो ही ला तब क्या करना पड़ेंगे तब आपको दोनों आपरेंट मे में में स्वैब करना डेटा को और फिर लेके आना प्रोसेक्टर के लिए तो फिर एक हैं डिफ्रेंट अर्किटेक्ट्चर बाइगा जबकि एक होता है एक ही एक्यमिलेटर रिस्टर होता है जी यूज हो रहा है अब हम इस अर्टेक्ट्चर की छोटी सी इक अर्टेक्ट्चर है वो कुछ इस तरह से है कि एक इंस्ट्रक्शन है जो आप लोगों इस एक्डिक्यूट करनी है आप बाइविज एक्टेक्ट्चर तो यह जितने भी मेरे पास यह चारा जो एक्स्प्रेशन है यह मेरे पास कहां भी होगा अब यह पॉसिबल नहीं है और यह पॉसिबल नहीं है कि आपके मेमरी में ऐसे डेटा बड़ा होता है यह अनॉलोजी मैं यहां पे रात रहा हूं कांकि आपको सम्छाने के लिए है तो यहां पे एक जो एड्रेस है हमारे पास जीरो है बी का एड्रेस वान एडी का एड्रेस दूप है ठीक हो गया अब यहां पे हम इसे एक्स्टिउट करेंगे लिए अक्रिटेक्टर अर्किट्चर तो आक्रिटर अर्किट्चर में क्या होता है स्बसे पहले अब यह दिखिए इस इंस्टरॉक्शन पे अंदर सबसे ज़्यादा हाइस प्रियरृटी किस्की होगी जो प्र तो फिर आपने क्या करने है इसे accumulator में कैसी एक्जिक्यूट होगा यानि किस तरह की accumulator के अंदर आप कैसे एक्जिक्यूट करेंगे तो आपने सबसे पहला operation क्या perform करने multiply वाला C और B को multiply करने तो सबसे पहले आप एक instruction लिखेंगे load लोड भी क्या करेगा लोड भी यह करेगा कि इस बी की यह लोड वाल इंस्ट्रक्शन क्या करती है इस बी वेरियेबल को इस address भी लेगा इस address से उठाएगा और इसे load कर देगा accumulator के अंदर जो अभी मैंने accumulator बताया था न ऐसे करके CPU का architecture मैंने ऐसे करके बनाया था ऐसे करके ALU बना के आपको दिखाया था है ऐसे करके ALU और इसके साथ मैंने एक accumulator जिश्टर रहते बनाया है ACC तो यह statement क्या करती है इस accumulator में जाके उस data को load कर दे लोड बी का मतलब है कि इस बी ओपरेंड को इस accumulator में load कर दो तो जब यह load करेगा तो accumulator में क्या चिदा जाएगा 20 की लोड भी अब अगला काम क्या है मल्टिप्लाइ करने किसे मल्टिप्लाई करने égal हैC co में आरे पुड़ा हुए अब देखें एक उसEst diy ऑफ और लिया तरदू accumulator से तो यह क्या होगा क्या में पढ़ा हुआ है 20 तो क्या होगा अभी क्या में 20 बढ़ा हुआ था ना तो जब आप लेशेंगे ना तो क्या में क्या चला जाएगा 20 इंटू शी में क्या है 30 तो 20 तो 30 कितना होता है 20 इंटू 30 आप मंटिप्लाय करें यहां पर जाएगा 0 600 यह बन जाएगा 600 यहां पर आजाएगा यहां पर फेश्च्णी वैयो ओवर्राइट कर इस अब यहां पर छोड़ा सा गोड़ करें कि आपने ऐसा नहीं है कि accumulator में लोड़ होने का मतलब यह नहीं है कि automatically आपके variable accumulator में चल जा जाता है ऐसा नहीं होता accumulator में को पैसे load करना पड़ता है युजिंग instruction लेकिन क्योंकि accumulator एक ही ऑप्रेंड को अलाओ करता है लोड करने से लिए दो ऑप्रेंड अलाओ नहीं करता है तो दूसरा ऑप्रेंड आपका मेमरी में होगा ठीक है पहले आपने लोड गिया बी ऑप्रेंड को accumulator के अंदर फिर जैसी आप multiply C करेंगे तो यह क्या करेंगा C जो ओप्रेंड मेमरी में है उसे ठीक करेंगा और accumulator से multiply करके उसी में rewrite करतेगा यानि दुबारा हमारे पास accumulator में value करी जाएगी इसमें इसमें आपने यह प्लस वाला ऑपरेंटर आ जाता है यह वाला जो आपने add करने फिर आप देखेंगे add अब यह क्या दरेगा एक ओप्रेंट देखें आरेडी आपके पास accumulator में 600 पढ़ा हुए एक ओप्रेंट आरेडी accumulator के अंदर पढ़ा हुआ है वह 600 उसमें लिख रहे है add एक अद्रेश एक जाओ और इस में से जो वैल्यू है उसे एकमिलेटर में एड करेंगे तो आप याप इसमें आप करेंगे यह जो वैल्यू आपको च्छारा चाहिए अब इसमें जो मत्रीबलाई वाला है इसकी प्रियर्टी जैदा है अब आपने क्या करना है अब आपको पता है यह जो वैल्यू आपने 610 रखी है अब आप ने ये वैल्यू अगर आप चले मैं आपको बताता हूं उसको करके अब आप लिखेंगे अब आप करेंगी दुबारा ए और बी को मत्रीप्लाई करेंगे जो हमारे पास इस साइज को जालर्ट है तो आप लिखेंगे लोड ए जैसी आप लिखेंगे लोड ए तो क्या करेगा जो ए में जो जाएगा कि 610 को आप 10 से ओर राइट करेंगे तो 610 वाली वाली वैल्यू तो निकल जाएगी जो बात में हमने यह माइनस की लिखेंगे लिखेंगे वह इसका मतलब यह हुआ कि बिफोर बिफोर लोडिंग दवैल्यू इन एक्वालिटर रिजिस्टर यू नीड तो स्टो उसे आपने क कही स्टोड करना भी तो यह हा पर लिखें स्टोड बी जैसे स्टोड बी की इंस्ट्रोडियूट अग्जिक्उट होगी तो मेमरी में जाकर जो डी एक वेरियेबल है वहाँ पर जाके 610 को यह स्टोड कर देगी ठीक है यहां से value copy होगी और 610 memory में जाके store हो जाएगी अब क्या होगा अब आप लिखें load A फिर आप load करेंगे A को जैसे load A लिखेंगे A पड़ा हुआ 10 तो 10 को लोड कर देगा accumulator में लेकिन कोई problem नहीं है आप लिखेंगे लोड कर दिया आपने load A फिर आप लिखेंगे क्या multiply B multiply B तो यह क्या करेगा जो accumulator में value पड़ी हुई है B में जाएगा B हमारे पास यह वाला address location से B 20 बढ़ा हुए 20 को 10 से multiply करतेगा 20 को 10 से multiply करेंगे तो क्या आजाएगा 20 into 10 यह 200 बन जाएगा तो यह बन जाएगा 200 तो accumulator में क्या रख देगा यानि multiply B जब करेंगे तो B क्या करेगा कि B वाली जो चीज है वो इस accumulator में जो चीज पड़ी हुई है उससे multiply हो जाएगा तो B में 20 है और accumulator में 10 है तो यहाँ पे accumulator में 200 बढ़ा हुए है यानि यह वाला सारा solve किया हमने तो यह value बन गी 200 यह वाला सारा solve किया तो यह बन गी 610 और यह वाली value हमने store की हुए दी वरियाबर में और यह already D accumulator में, अब आपने क्या करने है, सब्ट्रैक करने है, क्या सब्ट्रैक करने है, आपने सब्ट्रैक करने है D में से, जैसे आप रिखेंगे ने सब्ट्रैक करने है, जैसे आप रिखेंगे ने सब्ट्रैक करने है, जैसे आप रिखेंगे ने सब्ट्रैक करने है, जैसे आप र तो पिछे कितना बच आएगा 410, तो 410 accumulator में राइट करतेगा, तो accumulator में जो latest value होगी, वो फड़ी होगी, 410, अगर आप इस सारे architecture पर गोर करें, इस example को देखें, गोर से, तो इसमें हर एक step पर क्या हो रहा है, पहले value आप लोड करें, फिर आप लिख रहे हैं, load जब accumulator में हो जाती है, तो आपके जो instruction है, उसके पास सिर्फ एक ओपरेंड है, देखें, multiply के पास एक ओपरेंड है, add के पास एक ओपरेंड है, store के पास एक ओपरेंड है, जबकि दूसरा ओपरेंड आपका, already upload करके accumulator में ले जाते हैं, ठीक हो गया, अगर को problem हुआ, तो मैं online session जब कर होता है, बहुत कम हार्डवेर से आप अपना काम कर लेती है, और इसको बड़ा असानी से आप डिजाइन भी कर सकते हैं, और इसको इसका drawback है, accumulator जो है, वो इतना जादा इसक्माल होता है, यह बॉटल नेक हो जाता है, ठीक है, और इसमें भी जो parallelism करनी की जो ability है, यह multiple process ह आपकर सेम ठाइम हो रहे हो, इसमें यह opportunity काम है, तो यह हमारे पास accumulator architecture का example है, तो next हम स्टार्ट करते हैं, जो हमारे पास है, जर्नल परपस register architecture, तो जर्नल परपस register architecture क्या होता है, जर्नल परपस register architecture यह होता है, कि अभी मैंने आप से डिसकास किया था accumulator register, तो accumulator register क्या कर रहा है, एक value को आप उसमें accumulate कर सकते हैं, यानि आप अगर work करें तो आप as a programmer लिखती है, load B, तो B जो value है, memory में से load हो जाती है accumulator के अंदर, अब यहां पर note करेंगे, वो एक ऐसा register है, जिसको आप access कर रहे हैं और इस्तिमाल कर रहे हैं, तो अगर फर्स करें हमारे पास ऐसे ज्यादा register हो, अभी तो हमारे पास एक accumulator register है, अगर हमारे पास ज्यादा ऐसे register हो, के जिनके अंदर आप अपनी value को store कर सकें, उनको उन registers को आप open कर सकें, उनमें value store कर सकें, उससे क्या advantage होगा? उससे ही advantage होगा कि आपके system की जो performance है वो boost कर जाए, तो आपका computer है, वो क्या करेगा? बहुत तेज आपको जो हो instruction अग्डिक्यूट करके देगा, क्योंकि उसकी सारे operand जो instruction को require है वो already register में पड़े होंगे, तो memory में वैफर जो है वो processor को बहुत कम करना पड़ेगा, तो उससे क्या होगा? system की performance बढ़ जाएगी, ठीप हो गया, तो basically उस problem को solve करने के लिए कि हम ज्यादा से ज्यादा register अपने पास रखें, जिनको programmer किसी भी time पे access कर सके और उनमें अपनी values को store करे, operands को store करे, तांगे processor जल्दी गाम करे, तो यहां के आप देखें कि हमारे पास यह इसको तोड़ा देख लेते हैं, कि the registers are used to speed up the processor operation, अभी मैंने आपसे यही बात की है, कि reading storing data into memory slow down the processes, यही बात मैंनी की, और उससे क्या drawback होते हैं, slow down कर देते हैं, तो general purpose register क्या करते हैं, store both data and address, data को भी आप उसमें, general purpose क्यों कहते हैं, उसमें आप data भी store कर सकते हैं, और memory की किसी location का address भी store कर सकते हैं, यही general purpose, जैसे general purpose का जो अगर आप reverse देखेंगे, तो क्या होगा, special purpose register, तो general purpose register का सबसे बड़ा advantage ही होता है, तो आप उनको access कर सकते हैं, यह आप उन register को आप access कर सकते हैं, कैसे मैंने भी लिखा load A, तो A, जो accumulator register है, मैंने उसको access किया, उसमें value को load कर दिया, मैं उसमें value read भी कर रहा हूं, मैं लिखता हूं multiply C, तो accumulator में से value निकल दिया और C से multiply हो जाती है, तो basically accumulator architecture जो है वो इस तरह का है, कि जिसमें सिर्फ A की register को आपका programmer access कर रहे, तो general purpose और उसमें सिर्फ A की value store हो रही है, यानि किसी operand की value को आप store कर दे, कोई address store नहीं कर दे, तो general purpose register ऐसा register होता है, एक तो वो programmer की control में होता है, programmer उसे access कर सकता है, और दूसरा क्या होता है, दूसरा यह होता है कि वो data restore कर लेता है, और memory की किसी location का address restore कर लेता है, तो इसका मतलब यह हुआ है अगर हम reverse देखेंगे, तो हमारे पास होगा special purpose register, कि वो किसी special purpose के लिए बनाए जाए है, जैसे उसके नाम से भी पता चाल दे, तो special purpose register क्या होते हैं, वो भी साथ ही हम देख लेते हैं, यह special purpose register यह है, special purpose register क्या है, ऐसे register हैं कि इनको आप को specific task आपका processor assign कर देते हैं, जो processor का designer है जिसने processor को बनाया है, वो ऐसे register बनाता है कि उनको आप को special task दे देते हैं, उन्हें special task को दे दिया जाता है, for example, जैसे आप देखें कि आपने अभी accumulator register पर बारे में आप लोगों को बताया था, कि programmer उसको access कर रहे है, तो वो basically उसको आप special purpose register कह सकते हैं, क्योंकि वो सिर्फ एक ही purpose के लिए इस्तमाल हो रहे है और वो कौन सा है, data को store कर रहे हैं, बस, दूसरा जिया है कि आप उसे access कर सकते हैं, लेकिन जो आप उसे access कर रहे हैं, वो जो access है, वो limited है, यानि उसमें आप address store नहीं कर सकते हैं, तो जैसे for example आपने कुछ special purpose register के examples देखी हैं, जैसे Program commander है, ये special purpose register है, ना आप इसे access कर सकते हैं, ना आप इसमें कुछ write सरके हैं, सारा control processor के पास है, इसी तरह does memory address register ये भी special purpose register है, आप इसे access भी नहीं कर सकते हैं इसमें कुछ store भी नहीं कर सकते, इंटर्नल CPU जो पनीच करना है यसी तरह memory buffer जो उस पड़ा हुआ उसको buffert करने के लिए इसके इस्तिमाल होता है यह तो आसे जो सिर्फ memory डेटा व घुर करता है address को होती है special purpose परोसेसर यह से सबीष भूब्प्रेश्टर के convince me घर डरोग पर्णक्रोड करता हुग पडिए उंने वाली को इसमें पड़ी इन अपके Krants करना कोई होगा है तो यह वी आपके परिष कॉंपैव पर पडिशम करते गोग प सबनमेर के प्रॉम्हाँ के द्रूम्हाएं प्रॉप्स झाए, कंट्रॉल प्रॉंहाता है। इसको पाइंट आँट कर रहा होगा आप इसे अक्सेस्थि कर सकते आप इसे इसे को भी एक्सेस्थि कर सकते तो यह special purpose records रिजिस्टर है अगर कुछ बंदा आपसे पूछे कि special purpose registers जो होते हैं वो programmer कभी भी access रिजिस्थि कर सकता ऐसी बात धी होती है कुछ ऐसे registers होती हैं जिसको programmer हमें value को read कर सकता है जैसे मैंने accumulator की example तो next आपके पास है जी इसके बाद जो topic है जिस general purpose register यह मैंने आपको बता दिया है अब कौन-कौन से general purpose register हमारे पास इस्तमाल होती है तो normally जो हमारे पास register इस्तमाल होती है जनल पास इस्तमाल होती है इनके size क्या होती है 8 bit का भी होता है जैसे अभी इस वकर आपके बास example है इसमें जो register इस्तमाल हो रहा है वो 8 bit का हो रहा है कभी होता है 32 कभी होता है 64 कभी होता है 128 कभी होता है तो कितनी इसकी length 128 कभी होता है तो यह ऐसे register हैं आप assembly language पढ़ेंगे अगर आपके semester में आगे आ रही है तो उसमें आप देखेंगे कि यह ऐसे register होती है आप इन्हें खुद मैन्यों प्लेक सरते हैं तो यह होते हैं general purpose register तो next हमारे पास है जी General purpose register architecture यानि ऐसी आपके पास CPU के architectures है जिन में general purpose registers इस्तमाल हुए है आज कल कितने की आपके पास PCS हैं उनमें general purpose register का architecture इस्तमाल हुआ है तो इसमें basically क्या होता है बात सारी ओपरेंड की हो रही है तो हम देख रहे थे कि यहां पे हमारे पास तीन तरह आपके architecture इस्तमाल होते है इसमें general purpose register में एक हमारे पास है register to memory architecture एक है register to register architecture एक है memory to memory architecture तो पहला हम देखते हैं कि register to register architecture क्या होते है register to register architecture वही है जो आपके पास accumulator में आप लोग पार चुक है इसमें यह होता है कि एक operand आपका पढ़ा होगा register में ठीक है register में operand आपका पढ़ा होगा एक operand आपका memory में पढ़ा होगा लेकिन जब आप उनको आपस में जो भी computation आपने करनी है जो भी instruction तेंदर आपने execution करनी है वह execution होने के पास result आपका register में store जैसे यहां पर आप चेक करें हमारे पास एक C language की instruction है C is equal to A plus B इस instruction को आपने execute करना है तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले आप R1 में A को load करेंगे फिर आप लेखेंगे add R1 आपका R1 में पढ़ा हुआ है और दूसरा operand आपका B जो आपको पास तो यहां पर एक operand आपका कहां पढ़ा हुआ है एक operand आपका पढ़ा हुआ है रेश्टर में आपने महां पर लोड किया उसको और उसके बाद आपने इनको add किया R1 को B में आइड किया B operand आपका memory में पढ़ा हुआ है यह memory में पड़ा हुआ है और आपने क्या किया इसको फिर आपने लोड किया ठीक है R3 में तो जो C जो value है वो हमारे पास जो था वो R3 के अंदर यहां पर आड़ो के result आ गया यह रिस्तर में फिर आपने लिखा store C तो R3 जो है वो C में store होगा यहां से मैं थोड़ा सा स्कोर इसका देता हूँ कि यहां पर आप देख लें अब यह थोड़ा सा इस्यू तो है हमारे पास whiteboard तो है नहीं अच्छा अब यहां पर आप देखनें कि एक अपरेंड आपका memory में पढ़ा हूँ है यह अपरेंड आपका memory में यहां पढ़ा हूँ है देखें यह memory में है और दूसरा आपका register में पढ़ा हूँ है जो processor के पास register है बहुत सारे R1 से लिए कि R16 तक तो आप यह question पूछ सकते कि दोनों आपरेंड हमने register में क्यों नहीं रखे कि दोनों आपरेंड आप register में रखे तो वररशी में आप यह आपका register to memory architecture ना रहता तो यह जो architecture है जिसमें हम कहरे है register to memory एक अपरेंड आपने लाज़मी में में रखना है अब एक आपके पास चाहए, रेजिस्टर लेजिस्टर करना है, तो फिर बंच चाहँ स्थीर, तो तो आप देखने हैं, हमारे पस C is equal to A plus B से execute करना है आपने आप लेखेंगे R1 A को R1 में लोड करें R2 के अंदर B को लोड कर लें R1 R2 को एड करें और R3 में आप उड करके result को स्टोर कर लें और फिर R3 को आप C वेरियेबल में स्टोर कर लें तो यह देख नहीं इस तरह से आपका जो है वो memory में जो calls है वो बहुत कम चाहे है पो यह हमारे पास है जो इस्टोर की यह वाले जो यह आपको memory में से फैच करने की जूरूरत नहीं है पहले आप उने र neutr हैर लोड करने है तो यह basically आपके पास होता है Register to Register architecture और लेकर आप यह करें जोडола के दोनों को आप मैमिरी में से बाप्रेंटे को आप फेज़ करें दूरि के लीए सिर्ख करें डियोडिफियन कैसे दिखे को तो इंटर आप अरनाच एक तरह और दोर दोनों अप मैमिरी में बथरेंगी सो बांग धेगा booking history एक है यह अपसलीट हो चुक है इसनी मैंने क्लास में से शामिल भी नहीं किया मैंने जो आपको पताए है एक आपके पास Register to Memory Architecture है एक Register to Register Architecture है तो मेरे खाल से यह आप लोगों समझ आगी होगी आपकी assignment है नोट कार ली देगा इस class की यह Friday की class है इसकी assignment आपकी यह है कि आपने यह करना है कि General Purpose Register और Special Purpose Register जो है इनके बारे में आपसे मुझे पताना है कि यह क्या होगी लाज़े